एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का एक और न्यू GAMEPLAY video में। और आज हम एक बार फिर से खेलने जा रहे हैं MINECRAFT। तो गाइस पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि मैंने पहले पांच विदर को मारा था, उसके मदद से हमें पांच नेदर स्टार मिले और जिन नेदर स्टार की मदद से हमने पांच बीकन बनाए थे। तो जो दो बीकन थे वो तो हमने अपने कासल के ऊपर ही रखे थे, ठीक है। पहला जो बीकन था वो रखा था मैंने, आ, आ, राइट साइड में, ठीक है, वहाँ पे। और जो दूसरा बीकन था वो मैंने बनाया था उस साइड में। और तीसरा जो बीकन था वो, आ, वो मैं बना ही रहा था, आ, तो लगभग वो बन चुका था, लेकिन हुआ क्या कि मेरे पास जो आयरन के ब्लॉक्स थे वो कम पड़ गए, जिसकी वजह से वो वाला जो बीकन था वो रेडी नहीं हो पाया। लेकिन अभी, आ, वो वाला बीकन आज हम रेडी कर देंगे, क्योंकि मेरे पास अभी काफ़ी सारे जो आयरन के ब्लॉक्स हैं वो वापस से इकट्ठे हो चुके हैं। और देखो जो बीकन हमने ऊपर रखे हैं ना, उनकी, आ, वजह से मेरे को जंप बूस्ट, स्पीड, रेजिस्टेंस और हेस्ट और रीजनरेशन तो मिलती है। आ, ये सारी पावर्स मुझे मिल रही है सिर्फ एक को छोड़ के, जो कि है स्ट्रेंथ की, ठीक है। और वो मिलेगी मुझे तब जब हम जो अपना पांचवा बीकन है वो अपने कासल के ऊपर रखेंगे, जो कि होने वाला है एक नेदरराइट का बीकन। अ, एक बार मैं देख लूँ, यही पांच पावर्स होती है ना, एक दो तीन चार पाँच, हाँ देखो चार मेरे पास पड़ी है, बस लास्ट वाली स्ट्रेंथ की नहीं पड़ी, ठीक है। इसको भी हम, अ, कर लेंगे, बस पांचवा बीकन अपना रेडी हो जाए नेदरराइट का। तो उस नेदरराइट के बीकन को रेडी करने के लिए आज हम फिर से माइनिंग करने वाले हैं, ठीक है। आज तो भाई अपने पास दबा के टीएनटी हो चुका है। पिछली बार मैंने आपको दिखाया था कि लगभग मेरे पास दो तीन शलकर भर गए थे, लेकिन अब मैं आपको चल के दिखाता हूँ कि अपने पास कितना सारा जो टीएनटी है वो हो चुका है। और साथ ही साथ एक काम मुझे और करना है, ठीक है, आ, आ, माइनिंग करने से पहले कि जो ऊपर की आप ये वाली वॉल्स देख रहे हो ना, जो ये मैंने लगा रखी है, कौन सी डीप स्लेट वाली, ठीक है, तो इनको मुझे हटा के इनकी जगह जो चिल्स्ड क्वार्ट्ज हैं, ठीक है, मुझे उनको लगाना है। थोड़े बहुत मैंने पहले से लगा रखे हैं और अभी काफ़ी सारे लगने वाले हैं। और साइड में स्लैब्स भी लगेगी, ठीक है, क्वार्ट्ज की। तो ये जो पूरी रो है, मतलब पूरी जो वॉल्स है ना ऊपर की, देखो यहाँ से लेकर वहाँ तक भाई ये सारी चिल्स्ड क्वार्ट्ज वाली लगेंगी और साइड में स्लैब्स भी आएंगी। और इनके लिए काफ़ी सारे जो क्वार्ट्ज हैं मुझे वो चाहिए। वैसे मेरे पास काफ़ी सारे पड़े तो हैं, आ, शायद से उनमें जो अपना काम है उतने से अपना काम है वो हो जाए, मुझे देखना पड़ेगा। एक बार लगाएंगे, ठीक है, उसके बाद एक मिनट रुको यार, तो ये ना जो माइन कार्ड्स है ना अपने आप बीच में कभी कभार रुक जाती है, इनको धक्का देना पड़ता है। एक बार मैं देख लूँ अपने पास आयरन कितना हो गया, ठीक है, चलो ठीक ठाक ही है, इनको इकट्ठा कर लेते हैं। और इतने से मुझे लग रहा है कि अपने जो ब्लॉक्स हैं वो बन जाएंगे जितने मुझे चाहिए, ठीक है। इतने 51 बन गए भाई, बहुत है तो 51 क्या मेरे को लग रहा है कि इसमें कितने लगेंगे वो देखो, इतना तो मैंने कंप्लीट कर दिया, दो लेयर मैंने कंप्लीट कर रखी है, तीसरी लेयर पहले कंप्लीट करता हूँ, काम करते हैं फटाफट से इसको करते हैं कंप्लीट। एक मिनट, उधर मैंने गलत लगा दिया, लेकिन कोई बात नहीं। और इसके बाद ना जो वॉल से पहले उसको हम क-, कंप्लीट करते हैं, ठीक है, कासल के ऊपर वाली। और उसके बाद हम चलेंगे नेदर और वहाँ पे जाके हम ब्लास्ट करने वाले हैं, ठीक है। और भाई देखते हैं कि आज हमें कितने जो ancient debris है वो मिलने वाले हैं, क्योंकि आज भाई बहुत ही ज़्यादा देर तक हम माइनिंग करेंगे, ठीक है। पहले इतनी देर तक मैंने कभी माइनिंग, अ, नहीं करी होगी जितनी देर तक हम आज करने वाले हैं, ठीक है। और एक मिनट रुको भाई, मैं अपना बीकन लेना भूल ही गया, मुझे लग रहा था कि बीकन मेरे पास ही है। तीन बीकन अभी अपने पास पड़े भाई, तीन तीन बीकन अपने पास पड़े हैं। थोड़ा सा ना एमरल्ड्स मैं उठा लेता हूँ, क्योंकि इनकी मदद से ना मुझे ट्रेड करके, अ, गोल्डन कैरेट चाहिए। और देखो मैं एक चीज़ बताना तो भूल ही गया कि पिछली बार हम एक पोलर बियर को भी लाए थे, एक नहीं, वैसे मैं दो को लेके आ रहा था, लेकिन भाई बेचारा एक रास्ते में, रास्ते में नहीं, बस हम जस्ट पहुंच ही चुके थे अपने कासल के पास में, भाई साहब वो मर गया। वैसे मेरी गलती थी, मैंने गलती से भाई एक्स मारी बोट के ऊपर और वो आगे आ गया और उस पोलर बियर के लगी, जिसकी वजह से वो बेचारा मारा गया। नहीं तो अभी अपने पास दो दो पोलर बियर होते हैं, इनके लिए मैं एक आइलैंड बनाऊंगा, लेकिन वो आज नहीं, ठीक है, आज नहीं, हम फिर कभी बनाएंगे। और एक मैं पोलर बियर को और लेके आऊँगा। लेकिन देखो अपने पास काफ़ी सारे जो क्वार्ट्स हैं वो पड़े हैं, तो काफ़ी सारे क्वार्ट्स अपने पास पड़े हैं, ठीक है। और इनकी मदद से जो चिल्ड वाले ब्लॉक्स हैं ना, चिल्ड क्वार्ट्स हैं, ठीक है, मुझे उनको बनाना है। तो जो अपना बीकन है उसको रखते हैं यहाँ पे, और अब बारी है इसमें आयरन डालने की, ठीक है, और पावर चूज़ करने की, ठीक है। तो सबसे पहले स्पीड टू ही लेंगे, ठीक है, स्पीड टू ठीक रहती है। और एक मिनट रुको, रीजनरेशन की भी मैं ले लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे मॉब्स होते हैं। देखो अभी भी जो वो क्या कहते हैं ज़ॉम्बी है ना, उसका नीचे से साउंड आ रहा है, क्योंकि नीचे थोड़ा एरिया खाली है, ठीक है, जिसकी वजह से वो नीचे स्पॉन हो जाते हैं। लेकिन चलो ठीक है, अब जो अपनी स्पीड है वो इधर भी तेज़ हो चुकी है, देखो कितनी तेज़ हो चुकी है। और ऐसे करके मुझे काफ़ी सारे बीकन और बनाने अपने कासल के इर्द गिर्द। लेकिन देखो अपने पास कितने सारे शलकर यहाँ पे पड़े हैं, ठीक है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छठा, इसमें ठीक ठाक है, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह तक मान लो, ठीक है, है अपने पास। भाई साहब इतने सारे जो TNT है ना, आज हम उनको ब्लास्ट करेंगे। इसमें आ, थोड़ा सा सैंड पड़ा है। चलो अभी अपने मैसोन इधर आओ, इनसे करनी है मुझे ट्रेडिंग, इनसे भी चाहिए मुझे ब्लॉक ऑफ क्वार्ट्ज, क्योंकि देखो ऊपर काफ़ी सारे क्वार्ट्ज लगने वाले हैं, ठीक है। इससे भी लेते हैं ब्लॉक ऑफ क्वार्ट्ज, ओके। और मेरे पास तीन चार मैसोन और है, जैसे कि एक ये है, ठीक है, इससे भी करते हैं ट्रेडिंग। और अपनी शवल की हेल्थ में थोड़ी सी रिपेयर कर रहा हूँ, क्योंकि वहाँ पर ना क्या कहते हैं ग्रेवल भी होती है काफ़ी सारी नेदर में, तो उनको भी तोड़ना पड़ता है, तो इसीलिए मैं थोड़ी सी जो शवल की एच पी है वो थोड़ी सी कर लेता हूँ, कितनी होगी, हाँ ठीक ही है। लेकिन अभी एक मिनट रुको, इससे भी कर लियो ट्रेडिंग। भाई एक मिनट रुक जा भाई, उसे ट्रेडिंग करने दो मुझे। ये कहाँ गया ए भाई साहब, रुक जा यार एक जगह। हाँ ठीक, इस नहीं वो कोने वाला भाई, इधर आ इधर आ। इससे एक काम करता हूँ, मैं ये वाली ट्रेडिंग करता हूँ, ठीक है। और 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 ये तो नहीं चाहिए भाई मुझे यार, इसका ना जो लेवल है मुझे वो बढ़ाना पड़ेगा। लेकिन भाई साहब वो वाली वो वाले मेरे को ब्लॉक्स नहीं चाहिए, ठीक है। चलो ये वाले जो रेड ब्रिक्स हैं, ठीक है, इनका तो कहीं ना कहीं यूज़ कर लेंगे हम बाद में, ठीक है। लेकिन वो वाले तो बेकार है भाई, चिल्स्ड वाले, उनका क्या करेंगे। और अभी एक मिनट रुको, अपने पास कितने हो गए, काफ़ी सारे हो तो चुके हैं अपने पास, देखो इतने सारे हो चुके हैं। और अभी ना एक काम करते हैं, इनको मैं कर लेता हूँ चिल्स्ड वाले कहाँ गए, ये रहे, ठीक है। मैं करता है इसमें कन्वर्ट, ठीक है, एक स्टैक और पता नहीं कितने लगेंगे, लेकिन कोई नहीं, मैं सबको करता हूँ, ठीक है। इसको भी कर लिया, इसको भी कर लिया, ओके। और अभी एक काम करते हैं, इसको भी कर लेते हैं चिल्स्ड वाले में, आ, या फिर रहने दे, एक बार इतने लगा के देखे, काफ़ी सारे मैंने कर तो लिया भाई, तीन चार स्टैक है। एक बार एक काम करते हैं, इनको लगा के देखता हूँ, ठीक है। वैसे भी अपने पास ही पड़े, ठीक है, अगर कम पड़ेंगे तो और लगा देंगे, और अगर ज़्यादा पड़ेंगे तो तो ठीक है, कोई बात नहीं, अपने पास बच जाएंगे। लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि बचने वाले हैं भाई, ये काफ़ी सारे लगेंगे, और साइड में स्लैब्स भी लगनी है ना। आ, वैसे मेरे पास चेस्ट में भी अभी काफ़ी सारे और पड़े हैं। और अब आज हम नेदर जाएंगे, वहाँ पे हम माइनिंग करेंगे, तो वहाँ से भी काफ़ी सारे क्वार्ट्ज मैं लेके आने वाला हूँ आज, काफ़ी सारे लेके आऊँगा मैं दबा के।
ठीक है। लेकिन अभी एक काम करते हैं फटाफट से, ये जितने भी ये डीप स्लेट मैंने लगाए थे ना, सबसे पहले अब मुझे इनको तोड़ना पड़ेगा, ठीक है। और मुझे हेस्ट की यहाँ पे पावर नहीं मिल रही ना, क्योंकि वो वाला जो बीकन है ना वो थोड़ी दूर पे है यार, नहीं तो हेस्ट की पावर मिलती ना तो ये ब्लॉक्स और भी जल्दी टूटते, ठीक है, और अपना काम थोड़ा सा और जल्दी हो जाता। लेकिन कोई बात नहीं, ये फटाफट अपने जो ब्लॉक्स हैं धड़ाधड़ इनको लगाते हैं, ठीक है, और जल्दी से इनको कंप्लीट करते हैं और उसके बाद चलते हैं हम सीधा यहाँ से हाँ नेदर के लिए। ओके ये तो हो गया भाई, चलो स्पीड टू की पावर मिल रही है, ये ठीक है कि अपना काम थोड़ा सा और जल्दी जल्दी हो जाएगा। एक मिनट रुको, इसको गलत लगा दिया मैंने यहाँ पे, इसको पहले काम करता हूँ मैं तोड़ता हूँ, ठीक है। और अभी फटाफट से ये जो पूरी की पूरी रो है, ठीक है, इसको मैं कंप्लीट करता हूँ, एक यहाँ पे एक यहाँ पे। तो देखते देखते अभी रात हो चुकी है, लेकिन भाई साहब अभी अभी अपने पास से काफ़ी सारे जो चीज़ ब्लॉक्स हैं वो पड़े हैं, ठीक है, इनको फटाफट से लगाता है नीचे। भाई देखो ज़ॉम्बी कैसे इंतज़ार कर रहे हैं कि जैसे मैं नीचे गिरूँ भाई साहब मेरी पिटाई कर दे। एक मिनट, वो समझ गए, एक मिनट, क्रीपर नहीं भाई, फट फट गया भाई साहब, दोनों फट गए क्या? एक सेकंड, दोनों ही क्रीपर फट गए भाई। चलो कोई बात नहीं, वहाँ का जो एरिया मैं कवर कर दूंगा। लेकिन देखो अभी अपने पास ना थोड़े बहुत जो और ये चिल्ट वाले ब्लॉक्स है, ठीक है, वो पड़े हैं, ठीक है, फटाफट से मैं इनको लगा देता हूँ यहाँ पे। ओके ठीक है, हो गए। बाकी एक ये भी गया और सिक्सटी फोर और अभी काफ़ी पड़े तो हैं, लेकिन अभी इधर की रो कंप्लीट कर रहा हूँ मैं, ठीक है, साइड की भी करनी है, लेकिन कोई बात नहीं, साइड की भी कर देंगे। लेकिन एक बार मैं पहले इधर की कर दूँ, बस इधर का रह चुका है, ठीक है। और नीचे वाले जो ब्लॉक्स हैं उनको भी तोड़ के मुझे लगाना है, तो अभी फटाफट से मैं इनको लगाता हूँ। सब एक मिनट भाई, आराम से। ये इतना अच्छा मुझे जंप बूस्ट मिल रहा है, मैं सोचूं इतनी ऊपर मैं कैसे उछल गया, लेकिन यार एक, एक सेकंड, एक और आ रहा भाई, शाबाश भाई साहब, ये भी गया। एक तो ऊपर के जो ये वाले नेदर ब्रिक्स थे इन्होंने ये तोड़ दिए हैं। तो जितने भी ब्लॉक्स थे मेरे सारे खत्म हो चुके हैं, लेकिन देखो अभी अपनी तिजोरी में काफ़ी सारे पड़े हैं, ठीक है, ये तो काफ़ी हैं भाई, इतने में तो अपना काम आराम से हो जाएगा, ठीक है। तो अभी एक काम करते हैं, अभी फटाफट चलते हैं और इनको भी जो चीज़ वाले ब्लॉक्स हैं ना, ठीक है, मैं उनमें कन्वर्ट करता हूँ। और अभी रात हो रही है, एक काम करते हैं, सबसे पहले मैं सो जाता हूँ, ठीक है, क्योंकि मॉब्स दिमाग ख़राब करेंगे। ओ भाई साहब, भाई साहब इतने, इतने, इतने सारे ज़ोंबी, एक मिनट रुको, वैसे भी ये सोने नहीं देंगे। हाँ सबसे पहले मुझे इनको मारना ही पड़ेगा, ठीक है। एक काम करते इधर भाई, कुछ ज़्यादा नहीं है, देखो इधर भी हैं और अभी अपने पीछे से भी आ रहे हैं। एक मिनट, सबसे पहले इनको मैं ख़त्म करता हूँ, इधर बेटे पास है थोड़ा सा। और ये देखो, एक मिनट भाई साहब, लाइन वाइज कहाँ लंगर बट रहेगा कहीं। एक मिनट, इनको ही फटाफट से ख़त्म करना पड़ेगा। इधर बेटे, हाँ, अपनी शॉल की एचपी भी रिपेयर होती रहेगी, ठीक है। इनको मार के इधर तो भी बस लास्ट, तो बस ये लास्ट ब्लॉक था। और अभी जितने भी ब्लॉक्स थे डीप स्लेट वाले, उनको तोड़ के उनकी जगह जो चिल्ड क्वार्ट्स ब्लॉक्स हैं मैंने उनको लगा दिया है, ठीक है। और ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है भाई, इस समय काफ़ी ज़्यादा देखने में बढ़िया लग रहा है, पूरे वाइट वाइट, ठीक है। और अभी अंदर के साइड, मतलब साइड वाले ना जो ब्लॉक्स है डीप स्लेट वाले, तो उनको भी तोड़ के उनकी जगह भी मैंने जो चिल्ड वाले ब्लॉक्स है, ठीक है, उनको लगाना है। लेकिन वो हम लगाएंगे बाद में, क्योंकि अभी जितने मेरे पास पड़े हैं उतने से काम तो हो नहीं पाएगा, लेकिन कोई नहीं, जब हम नेदर से आएंगे ना तो मेरे पास काफ़ी सारे जो क्वार्ट्स के ब्लॉक्स हैं तो वो इकट्ठे हो जाएंगे, ठीक है, तब मैं आके दोबारा लगा दूंगा। लेकिन अब बारी है बस इधर स्लैब्स लगाने की, ठीक है। तो अभी फटाफट जो स्लैब्स है ना, ठीक है, मैं उनको लगाता हूँ और बस यही काम अपना बचा था। और उसके बाद हम सीधा यहाँ से निकलेंगे नेदर के लिए। एक मिनट भाई, इधर का तो मैं जो डीप स्लेट वाले वॉल्स हैं इनको तोड़ना ही भूल गया। मुझे लग रहा था कि मैंने इधर के भी जो ब्लॉक्स हैं उनको तोड़ के उनकी जगह जो क्वाड वाले ब्लॉक्स हैं मैंने उनको लगा दिया है, लेकिन मैं भूल गया था कि मैंने इधर का लगाया नहीं। लेकिन चलो कोई नहीं, अभी इनको भी तोड़ के ना फटाफट से इनकी जगह जो क्वार्ट्स वाले चिल्ड वाले ब्लॉक्स हैं मैं उनको लगाता हूँ, क्योंकि अपने पास काफ़ी सारे अभी जो चिल्ड वाले ब्लॉक्स हैं वो पड़े हैं। तो अभी फटाफट से मैं इनको इधर लगा देता हूँ। और मुझे ना एक आध अभी स्पाइडर को मारना पड़ेगा, क्योंकि मुझे स्ट्रिंग चाहिए जिसकी मदद से मैं एक बो बना सकूँ, क्योंकि अपना जो बो है ना, ठीक है, उसकी थोड़ी सी एचपी कम है। तो मैं सोच रहा हूँ उसको मैं रिपेयर करवा लूँ, क्या पता वहाँ पे अगर हम टीएनटी ब्लास्ट करें और अगर अपना बो बीच में टूट जाता है तो दिक्कत हो सकती है। तो इसीलिए मैं एक बो है वो बनाने वाला हूँ, ठीक है, ताकि मैं उससे जो अपना ये वाला बो है, ठीक है, उसको मैं रिपेयर करवा सकूँ। तो एक काम करते हैं, अभी एक मिनट, मुझे स्टिक चाहिए होगी ना, स्टिक मेरे पास पड़ी नहीं है। तो चेस्ट में चेस्ट में कहाँ पे है स्टिक, नहीं है मैं एक मिनट पड़ी तो है भाई, इसको निकालो, इसको रखो, ठीक है। और इसकी मदद से बनाते हैं एक बो, ठीक है। और अभी जो बाकी की ये है, एक मिनट, बाकी की मैं इसमें डाल देता हूँ, ठीक है। और ये फटाफट चल के मैं इसको रिपेयर कराता हूँ। और अभी ना मुझे एक चीज़ और करनी है कि मुझे गोल्डन कैरेट्स भी ट्रेड करनी पड़ेगी, मतलब गोल्डन कैरेट्स मुझे चाहिए होगी, ठीक है। सतारह अपनी एक्सपी जा चुकी है, लेकिन ना गोल्डन कैरेट्स मुझे इसलिए चाहिए क्योंकि अब देखो अपने पास इतने सारे टीएनटी हैं तो उनको ब्लास्ट करने में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं मेरे पास खाना भी काफ़ी सारा होना चाहिए। और इधर ना मैंने पोशंस रखे थे कुछ बनने के लिए, ठीक है, अपने जो पोशंस हैं, ठीक है, वो बन चुके हैं। बाकी इसमें कितने हैं अभी, कितने छः हो गए ना अपने पास। लेकिन एक काम करता हूँ, मैं अपने साथ ना थोड़े बहुत और लेके चलता हूँ, ठीक है, क्योंकि भाई काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। यहाँ से थोड़ी कैरेट्स उठाते हैं। वैसे कैरेट्स भी अपने पास काफ़ी सारी होने लगी है, क्योंकि ऊपर का जो फ्लोर है ना, मैंने वहाँ पे खाली कैरेट्स लगा दिए है, इसलिए अपने को काफ़ी सारी जो कैरेट्स है वो मिल रही है। लेकिन कैरेट्स तो मिल रही है, लेकिन मेरे पास गोल्ड काफ़ी कम है भाई, काफ़ी कम गोल्ड है, क्योंकि मैंने जो गोल्ड का बीकन बनाया था ना उसमें मेरे पास ज़्यादातर जो गोल्ड था वो खर्च हो गया। और अभी तो मेरे पास काफ़ी कम होगा। एक बार मैं देख लेता हूँ, देखो चौदह इंगट पड़े, बाकी थोड़े बहुत नगट पड़े हैं, ठीक है। तो इनकी मदद से मैं बनाता हूँ सोलह और अपने बन चुके हैं। और एक मिनट रुको भाई, एक और अपना बन जाएगा, ठीक है भाई साहब। ये तो काफ़ी कम है भाई, ये काफ़ी आ, कम है अपने पास गोल्ड, लेकिन चलो कोई बात नहीं, ठीक है। आ, अपने पास कितनी अट्ठाईस और होगी, ठीक है, अपने पास अट्ठाईस और हो चुकी है। तो टोटल अपने पास कितनी सत्तर अस्सी, ठीक है, टोटल अपने पास अस्सी जो गोल्डन कैरेट्स हैं, ठीक है, वो हो चुकी है। एक काम करते हैं, अभी निकलते हैं यहाँ से, मुझे लग रहा है कि अब बारी आ चुकी है इधर से निकलने की। और कहीं गोल्डन सॉरी कैरेट्स, कैरेट मैं कह रहा हूँ, गोल्ड नहीं पड़ा अपने पास ना, नहीं भाई, और अभी अपने पास गोल्ड और कहीं पड़ा नहीं है, कोई बात नहीं। वैसे भी आज अपने गोल्ड फार्म तो हमें जाना ही है, ठीक है, क्योंकि गोल्ड फार्म जाके वहाँ से मुझे काफ़ी सारा गोल्ड लेके आना ताकि जो इंगट्स है, ठीक है, नेदरराइट के इंगट है, मैं उनको क्राफ्ट कर सकूँ। एक गोल्डन कैरेट और बन जाएगी। चलो ठीक है, और अभी एक काम करते हैं, अब बस अब सब कुछ तैयारी हो चुकी है, अभी फटाफट से हमें निकलना है सीधा यहाँ से नेदर के लिए। एक मिनट रुको, अपने पोशन तो उठाना भूलेगा भाई साहब मैं बिना पोशन के, और उसमें टीएनटी भी तो पड़े काफ़ी सारे, ठीक है। तो इसको करते हैं नीचे फ्लिक, और बाकी अपने जो पोशन है, ठीक है, मैं उनको निकाल लेता हूँ तीन और, ठीक है, इसको भी रखते हैं इसके अंदर। चलो भाई पोशन भी अपने का, काफ़ी सारे हो चुके हैं। तो गाइस अभी वापस मैं अपने कासल आया था क्योंकि मेरे पास जितने भी गोल्डन कैरेट्स थी वो लगभग ख़त्म हो गई थी, तो इसलिए मैंने अभी इनसे काफ़ी सारी ट्रेड करके काफ़ी सारे जो गोल्डन कैरेट्स है, ठीक है, वो तो ले लिए। और अभी अपने पास कितने, एक स्टैक तो पूरा हो गया और फिफ्टी और, ठीक है भाई, काफ़ी सारी अपने पास हो चुकी है। मुझे लग नहीं रहा था कि इतनी सारी गोल्डन कैरेट्स यूज़ हो जाएगी, लेकिन नहीं भाई भाई काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा है, ठीक है, अभी तो काफ़ी टाइम लग रहा है। और अभी एक मिनट रुको, अभी मुझे लग रहा है कि मुझे निकलना चाहिए क्योंकि जितने भी अपने विलेजर्स थे ना, ठीक है, सबसे जो ट्रेडिंग है वो हो चुकी है, ठीक है, इससे बचिए, इससे मैं कर लेता हूँ। ओके चलो, एमरल्ड्स भी सारे ख़त्म हो चुके हैं और अब बारी यहाँ से निकलने की, ठीक है। और अभी वापस चलते हैं सीधा अपनी माइनिंग वाली जगह पे, और जो अपनी माइनिंग है, ठीक है, उसको फिर से हम कंटिन्यू करते हैं।
ओके, तो अभी काफ़ी टाइम हो चुका है माइनिंग करते हुए। ऐसा नहीं है कि सारे टीएनटी ख़त्म हो चुके हैं, नहीं, टीएनटी अभी मेरे पास काफ़ी सारे पड़े हैं, लेकिन मेरा जो भोजन है वो फिर से ख़त्म हो चुका है। देखो सिर्फ आठ जो गोल्डन कैरेट्स है ना, सिर्फ वही बचे भाई, इससे में खाना काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो गया। लेकिन अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अपने पास आखिरकार कितने जो ancient debris है। लेकिन उससे पहले ये देखो, इस पूरे शलकर में खाली जो ब्लॉक को, ब्लॉक ऑफ क्वार्ट्ज हैं, ठीक है, खाली वो भरे पड़े हैं, थोड़े बहुत इसमें भी हैं। देखो इसमें भी लगभग दो स्टैक के करीब हैं। लेकिन अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अपने पास आ, कितना जो ancient debris है, ठीक है, वो हो चुका है। एक मिनट रुको, कहाँ गया वो वाला शलकर बॉक्स जिसमें ancient debris थे? एक मिनट, इसमें नहीं, इसमें नहीं, आ, ये रहा, ठीक है। देखो अभी अपने पास इतने ancient debris मेरे पास पड़े और इसको अगर मैं डालता हूँ तो ठीक है, नौ नौ अठारह और ग्यारह और अठारह स्टैक और ग्यारह अपने पास और जो ancient debris है वो हो चुके हैं। लेकिन अभी एक पूरा शलकर, पूरा वाइट वाला जो शलकर है वो पूरा भरा पड़ा है अभी भी टीएनटी से, इसको ब्लास्ट करना अभी बाकी है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि जो खाना है वो ख़त्म हो चुका है और देखो थोड़ा बहुत जो और टीएनटी है मेरे पास अभी भी पड़ा है, तीन चार स्टैक। लेकिन अब मैं सोच रहा हूँ कि अब मैं ये वाला जो टीएनटी है ना, ठीक है, इनको मैं बाद में ब्लास्ट करूँगा। सही में भाई हालत ख़राब हो रही है भाई, इतने जो टीएनटी थे ना उनको ब्लास्ट करके हालत ख़राब हो गई है, तो इनको मैं फिर कभी ब्लास्ट करूँगा। लेकिन अभी मुझे जाना पड़ेगा नेगेटिव में, क्योंकि अपना एक्स अभी थोड़ा पॉजिटिव है और जो मेरे पोर्टल की लोकेशन है, ठीक है, वो नेगेटिव है और नेगेटिव सिक्सटी सिक्स है, तो मुझे वहाँ जाना पड़ेगा। और एक मिनट यार, अभी मुझे गोल्ड फार्म भी तो जाना है, क्योंकि अब देखो अपने पास ancient debris तो हो चुके हैं, लेकिन मुझे अभी गोल्ड चाहिए ताकि उनकी मदद से जो गोल्ड नेदरराइट के जो इंगट्स हैं मैं उनको बना सकूँ। और इधर तो भाई मैं बाल बाल मरते मरते बचा भाई, बिल्कुल लावा सर के ऊपर ही था। एक मिनट रुको भाई, इधर ना काफ़ी सारा लावा है, वो सोल सैंड वैली है ना, तो ऊपर काफ़ी सारा लावा है, तो मुझे ध्यान से ऊपर जाना पड़ेगा, नहीं तो अगर लावा गिरा ना ऊपर भाई सारी जो कहानियाँ ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि मेरे पास पोशन भी नहीं बचा भाई, पोशन भी सारे ख़त्म हो चुके हैं। लेकिन अभी इधर से पहले मैं बाहर निकलता हूँ, ठीक है, और मुझे अभी गोल्ड फार्म जाके वहाँ पर काफ़ी देर तक ए एफ के रहना पड़ेगा, ठीक है, ताकि काफ़ी सारे गोल्ड्स, गोल्ड के जो इंगट्स है मेरे पास वो इकट्ठे हो पाए, ठीक है। चलो कम से कम बाहर तो मैं पहुँचा भाई साहब। ये क्रिम्सन फॉरेस्ट है, लेकिन ज़्यादा दूर नहीं है, ठीक है, हम ज़्यादा दूर नहीं है, हाँ, लगभग हज़ार ग्यारह सौ ब्लॉक्स दूर है अपने कासल से। ओके, सामने एक बेस्शन है और वो है एक ट्रेजर बेस्शन, लेकिन बेस्शन का भी यूज़ नहीं है। नेगेटिव एक्स, ठीक है, इधर को, इधर को मुझे जाना पड़ेगा, ठीक है, तो फटाफट से निकलते हैं यहाँ से। तो जितने भी ancient debris थे मैंने वो सब डाल दिए थे अपने स्मेल्टर में, और देखो अभी अपने पास काफ़ी सारे जो इंगट्स है वो हो चुके हैं। और मेरे मुझे लग रहा है कि गोल्ड ना कम पड़ गया भाई, मुझे लग रहा था कि इतने में हो जाएगा, मैं इतना गोल्ड लेके आया था, लेकिन गोल्ड कम पड़ चुका है। देखो स्क्रैप अभी काफ़ी सारे पड़े हैं और गोल्ड सिर्फ मेरे पास से कितने दो स्टैक और ट्वेंटी और पड़ा है, और वो भी हो गया अब ख़त्म।
लेकिन स्क्रैप मुझे लग रहा है कि अभी अपने पास काफ़ी सारा, ठीक है भाई ये तो आते जा रहे हैं। अरे मुझे ना गोल्ड चाहिए होगा, जितने मैं लाया था वो तो सारा खत्म हो चुका है, लेकिन चलो कोई बात नहीं, ठीक है मैं ले आऊँगा। और ये 27, ठीक है 27 बन चुके हैं और अभी भी जो नेदरराइट के स्क्रैप है, ठीक है वो आते जा रहे हैं। पर देखते हैं कि अपने पास टोटल कितने हो चुके हैं। गोल्ड तो बिल्कुल भी नहीं है भाई, ये 22 उसमें पड़े, ठीक है 49, ओके 49 अपने पास नेदरराइट के ब्लॉक हो चुके हैं, लेकिन अभी कुछ ब्लॉक्स और बन सकते हैं। गोल्ड कम पड़ गया इसलिए मैं उनको बना नहीं पाया, लेकिन कोई बात नहीं, अभी हम उनको बना लेंगे, ठीक है जितने भी बन पाएंगे। लेकिन उसके बाद मुझे काफ़ी सारे जो और ब्लॉक्स है, ठीक है उनकी ज़रूरत पड़ने वाली है। अभी तो काफ़ी टाइम लगेगा भाई एक पूरा नेदरराइट का बीकन बनाने के लिए, लेकिन कोई बात नहीं, हम बनाएंगे। तो ठीक है गाइस, आज के इस वाले एपिसोड को यहीं पे खत्म करते हैं। अगर आपको ये वाला एपिसोड बढ़िया लगा तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और जिसने अभी तक मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं करा फटाफट से जाके फॉलो कर लो। और फिर मिलते हैं इसके नेक्स्ट एपिसोड में। तो नेक्स्ट एपिसोड देखना बिल्कुल भी मत भूलना।